Hello friends, welcome back to my channel busy brush. मैं हूं Sangeeta Awasthi. Friends, art and craft supply से रिलेटेड मैंने फर्स्ट पार्ट बनाया था इस वीडियो का, जो कि आप लोगों ने बहुत पसंद किया और बहुत सपोर्ट किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मैं इसका सेकंड पार्ट भी क्रिएट कर रही हूँ। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप देख सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को प्रेस करते हुए ऑल पर क्लिक कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह के प्लास्टिक बॉक्स में मेरा ज्वेलरी मेकिंग का जितना भी मटीरियल है वो मैं रखती हूँ। तो सबसे पहले मूव करते हैं हम इन प्लायर सेट की तरफ, जो कि सेट ऑफ थ्री है। फर्स्ट इसमें कर्व करने के लिए यूज़ होता है और सेकंड कट करने के लिए यूज़ होता है और थर्ड किसी चीज़ को अच्छे से होल्ड करने के लिए यूज़ करते हैं हम। देन हम मूव करते हैं फोम रोजेस की तरफ और इन्हीं के साथ ये पेपर रोजेस भी हैं, इनका यूज़ हम ज्वेलरी मेकिंग में करते हैं। नेक्स्ट हमारी ये स्मॉल सी सीजर्स है और ये बड़ी हेल्पफुल रहती है थ्रेड वगैरह कट करने के लिए, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये फ्लेक्स क्विक है और इंस्टेंटली ये बहुत अच्छे से स्टिक हो जाता है। देन नेक्स्ट है हमारा ये ईयरबड्स और बहुत ही चीप रेट में ये मिलता है, आप इजीली इनको बाय कर सकते हैं। देन मूव करते हैं हम पंचिंग मशीन की तरफ। ये बहुत हेल्पफुल रहती है, इससे किसी भी थिन कार्ड शीट या पेपर को आप पंच कर सकते हैं। देन हमारा आता है वायर। ये वायर गोल्डन और सिल्वर मेरे पास दो टाइप के हैं और इनका भी हम ज्वेलरी मेकिंग में यूज़ करते हैं। देन मूव करते हैं हम नेल पेंट की तरफ। ये काफ़ी चीप रेटेड होते हैं, ये ट्रांसपेरेंट, गोल्डन, ग्लिटर तीन टाइप के हैं और बड़े हेल्पफुल होते हैं ज्वेलरी मेकिंग के लिए। आप इसको कहीं से भी बाय कर सकते हैं। देन नेक्स्ट मूव करते हैं हम अपने कलरफुल जूट कॉर्ड की तरफ। ये बहुत ही हेल्पफुल होती हैं और जूट की ज्वेलरी मेकिंग के लिए ये बहुत ही यूज़फुल रहती हैं। देन नेक्स्ट मूव करते हैं हम अपने वुडन बीड्स की तरफ। वुडन बीड्स को भी हम ज्वेलरी मेकिंग में यूज़ करते हैं। देन हमारा नेक्स्ट है ये स्टेपलर, जो कि मेरे पास बहुत टाइम से है। देन थ्रेड कटिंग टूल का यूज़ भी हम अपने ज्वेलरी मेकिंग में या स्टिचिंग में करते हैं, ये भी बड़ा हेल्पफुल रहता है। देन मेरे पास ये छोटू सा बॉटल है रबर बैंड के लिए, इसका भी यूज़ हम ज्वेलरी मेकिंग में करते हैं। देन ये बैंड्स हैं, कभी-कभी हमें इस तरह की ब्लेड की भी ज़रूरत पड़ती है। देन फ्रेंड्स, ये पिप्स हैं और इनका यूज़ हम फ्लावर मेकिंग में करते हैं। और इसके बाद ये इंसर्टिंग और फ्लिपिंग टूल है, ये भी ज्वेलरी मेकिंग में हमारी हेल्प करता है। नेक्स्ट हम मूव करते हैं पॉप्सिकल स्टिक्स की तरफ और ये बहुत ही हेल्पफुल रहती हैं, बच्चों वगैरह के प्रोजेक्ट बनाने के लिए भी हम इनकी हेल्प लेते हैं। ये मेरे पास कलरफुल और सिंपल दोनों ही हैं, तो प्लेन और कलरफुल ये दोनों तीनों पैकेट्स मुझे लगभग हंड्रेड रुपीज़ के पड़े थे।
उसके बाद फ्रेंड्स मैं दिखा दूं कि मेरे पास एक बॉक्स है जिसमें मैं बहुत छोटा छोटा जो ज्वेलरी मेकिंग से रिलेटेड आर्टिकल्स होते हैं उनको कैरी करती हूँ। ये बर्लैप फैब्रिक है। देन हमारे पास ये गोल्डन कलर के बीड्स हैं, ये तीन साइज़ में है मेरे पास, large, medium and small. Then मेरे पास ये स्टड स्टॉपर्स हैं, इनको पीछे की तरफ स्टड्स में लगाते हैं बनाने के बाद। उसके बाद ये कुछ हुक्स हैं जिनको हम पीछे डोरी को या कॉर्ड को या जो भी ज्वेलरी मेकिंग में नेक पीस बनाते हैं उसको क्लोज़ करने के लिए यूज़ करते हैं। उसके बाद ये आई पिंस और हेड पिंस हैं जिनके पाउचेस अलग अलग हैं। फ्रेंड्स जितने भी इसमें पाउचेस आपको दिख रहे हैं, आ, किसी का रेट ट्वेंटी रुपीज़ है, किसी का थर्टी और किसी का फोर्टी और आई थिंक फिफ्टी रुपीज़ से अबो इसमें कोई भी पैकेट नहीं है। तो जितने भी आपको पाउचेस दिख रहे हैं और पैकेट्स दिख रहे हैं, ये सारे पैकेट्स आपको थर्टी टू फिफ्टी के मिड में ही मिल जाएंगे। मैंने इनको एक साथ बाय किया था इसलिए मुझे एग्जैक्टली इनके रेट्स याद नहीं है फ्रेंड्स। इसके बाद देखते हैं, ये मेरे पास एक चेन है, ये थर्टी फाइव रुपीज़ पर मीटर थी आई थिंक. इसको भी हम ज्वेलरी मेकिंग में यूज़ करते हैं and it is very helpful for jewellery making. और उसके बाद मूव करते हैं हम अपने ट्राई कलर फ्लैग के तरफ। ये बैज है और ये सेट ऑफ टू था मेरे पास। इसके बाद ये स्मॉल चेन है, आ, इसको भी मैंने बाय किया था। देन हम मूव करते हैं इन स्टोन्स के पाउचेस की तरफ। ये मुझे टेन रुपीज़ ईच का पड़ा था और ये भी ज्वेलरी मेकिंग में हेल्प करते हैं। आपने देखा होगा राखी मेकिंग के लिए मैंने इनका यूज़ किया था। तो ये मेरे पास थ्री पाउचेस हैं और इनका यूज़ मैं अपनी ज्वेलरी मेकिंग में करती हूँ। तो friends this is all about my jewellery making material. और मैं एक बात और बता दूं कि ये जो बॉक्स आप देख रहे हैं ये वुडन बॉक्स है और ये गिफ्टेड बॉक्स है। आ, इसको मैंने बाय नहीं किया है और ये मेरी ज्वेलरी मेकिंग के मटेरियल को रखने के लिए, कैरी करने के लिए बेस्ट है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट हम मूव करते हैं एक दूसरे बॉक्स की तरफ। तो इसमें भी कुछ इम्पोर्टेंट मटेरियल है जो कि हमें artandcraft में वर्क करता है।
तो देखिए
देखिए ये कॉमन क्लॉथ क्लिप्स हैं, ये सबके पास जनरली होती ही हैं और इस तरह की क्लिप्स भी आपके पास होंगी ही। तो इनको हम craft में कभी-कभी यूज़ करते हैं। मैंने अपने एक वीडियो में इनको यूज़ किया था। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है ये पेपर बाइंडर क्लिप्स और ये मेरे पास तीन साइज़ में है और इनका यूज़ हम करते हैं अपने artandcraft material में। नेक्स्ट मेरे पास ये क्वाइन मैग्नेट्स हैं और ये तीन साइज़ में है मेरे पास, लार्ज और मीडियम और स्मॉल।
इनसे आप फ्रिज मैग्नेट्स बना सकते हैं। मैंने इनको अपने एक वीडियो में यूज़ किया था। देन फ्रेंड्स ये है हमारी यू पिंस और ये मैंने पाउच लिया था ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। और इसके बाद हम ये देखते हैं पुश पिंस हैं ये, और ये मुझे इसी प्लास्टिक बॉक्स में रिसीव हुई थी।
इन पिन्स को हम ज़्यादातर नोटिस बोर्ड या बुलेटिन बोर्ड्स वगैरह के लिए यूज़ करते हैं। देन हम नेक्स्ट मूव करते हैं वुडन क्लिप्स की तरफ
और ये कलरफुल वुडन क्लिप्स हैं। I think ये ट्वेल्व थी और इनको हम क्राफ्ट में ज़्यादातर मैसेज और फ़ोटोज़ वगैरह हैंग करने के लिए यूज़ करते हैं। Then move करते हैं हम प्लेन वुडन क्लिप्स की तरफ, जो कि साइज़ में थोड़ा छोटी हैं, स्मॉल है। बट इन क्लिप्स को, कलर्ड और प्लेन क्लिप्स को अगर आप नहीं भी बाय करते हैं तो आपका काम चल सकता है, इट डजेंट मैटर। देन मेरे पास हैं ये थ्री डी बटरफ्लाइज और ये नंबर्स में फोर हैं और ये काफ़ी अच्छा लुक देती हैं। ये देखिए इनका थ्री डी लुक है। और
अगर आप इनको अपनी बालकनी में या गार्डन में कहीं भी ऐड कर देते हैं तो ये आपके गार्डन की ब्यूटी को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर देती हैं। बट अगर आप वो बटरफ्लाइज बाय नहीं करना चाहते हैं तो उनसे भी चीप रेटेड ये बटरफ्लाइज हैं। ये मैंने फाइव पैकेट्स लिए थे
और ये आपको इस चॉकलेट ग्लू के साथ मिलती हैं।
इस ग्लू को आप फाइव पीसेस में कट कर लीजिए और बस आप इनको डायरेक्ट कहीं भी वॉल पे स्टिक कर सकते हैं। देन मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ, जो है एक स्क्रबर, जो कि हम लोगों के घरों में इजीली यूज़ होता है। तो इसका भी यूज़ हम कभी-कभी artandcraft में करते हैं, आने वाले वीडियोस में मैं आपको बताऊंगी। देन ये एम सील की तरह दिखने वाला बॉन्ड सेट है, जिसको हम कभी-कभी क्ले के फॉर्म में भी यूज़ करते हैं और ये क्ले की ही तरह का वर्क करता है। देन मूव करते हैं वाटर बॉल्स की तरफ। इनको आप रात में सोक करके रख दीजिए और सुबह ये आपको स्वेल करी हुई मिलेंगी। देन मूव करते हैं बलून्स की तरफ। ये मेरे पास दो पैकेट्स हैं, स्मॉल और बिग, तो इनका भी यूज़ कभी-कभी हम अपने artandcraft वर्क में करते हैं। देन ये मेरे पास स्टिकी नोट्स हैं, इनको भी हम artandcraft में यूज़ करते हैं, बट अगर आप नहीं बाय करते हैं तो इट डजेंट मैटर।
देन हम मूव करते हैं अपने पॉटवरी पैकेट की तरफ और ये मुझे ठीक ठाक रेट में मिल गया था इसलिए मैंने ले लिया। ये एडिशनल है, नहीं बाय करना चाहते हैं तो इसे बाय करने की ज़रूरत नहीं है। इनके अंदर ड्राई फ्लावर्स एंड लीफ होती हैं, आप इनको रूम डेकोरेशन में यूज़ कर सकते हैं। देन मूव करते हैं अपने थ्रेड्स की तरफ।
ये थ्रेड्स कॉटन थ्रेड्स हैं और इनका यूज़ भी मैं काफ़ी चीज़ों में कर चुकी हूँ। इनसे आप टैसल्स वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। देन मूव करते हैं ब्लैक कलर के इलास्टिक की तरफ। इसको भी हम क्राफ्ट में यूज़ करते हैं। तो इस तरह का पैकेट ग्लिटर का है और ये काफ़ी चीप रेटेड मुझे मिल गया था तो मैंने ले लिया। देन फ्रेंड्स मेरे पास है ये गोल्डन कॉर्ड और राखी मेकिंग और ज्वेलरी मेकिंग में इसका यूज़ होता है। देन ये मेरे पास एक लेस और रिबन भी है जो बचा हुआ है। फ्रेंड्स ये कॉटन के थ्रेड्स हैं और ये थिन हैं और इनका यूज़ हम एम्ब्रॉयडरी के लिए करते हैं। तो तो फ्रेंड्स इस तरह का मेरे पास बहुत ज़्यादा सामान नहीं है क्योंकि आ, मैं अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग ही सामान को बाय करती हूँ। देन मूव करते हैं हम अपने डबल साइडेड टेप की तरफ और ये मस्ट हैव प्रोडक्ट है, इसके बिना आपका काम बिल्कुल भी नहीं चल सकता, इसको बाय करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद सिज़र्स को देखते हैं, ये भी मस्ट हैव प्रोडक्ट है, इसके बिना भी आपका काम चल नहीं सकता। फ्रेंड्स ये स्टॉकिंग क्लॉथ्स हैं, इनका यूज़ हम फ्लावर मेकिंग के लिए करते हैं और ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं फ्लावर मेकिंग में।
जल्दी ही फ्लावर मेकिंग का वीडियो आपको चैनल पर मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये दो साइज़ में आते हैं, स्मॉल और लार्ज। इनके साथ हम वायर, ग्रीन टेप और पिप्स को मिक्स करके फ्लावर को क्रिएट करते हैं और ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं बनने के बाद। फ्रेंड्स नेक्स्ट मूव करते हैं हम अपने ये थर्माकोल बॉल्स की तरफ। ये मेरे पास वाइट हैं और बहुत ही ज़्यादा चीप रेटेड हैं। ये कलर्ड भी हैं मेरे पास, लेकिन उनका पैकेट मिल नहीं रहा था। देन मूव करते हैं ग्रीन टेप की तरफ और ये भी फ्लावर मेकिंग में यूज़ होता है। फ्लावर मेकिंग में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसमें का आपको ब्राउन भी मिल जाता है, बट ज़्यादातर ग्रीन ही यूज़ करते हैं हम लोग। देन ये वायर हैं और ये स्पेशली फ्लावर मेकिंग में ही यूज़ होते हैं। फ्रेंड्स ये ज्वेलरी मेकिंग में यूज़ होने वाले वायर से एकदम डिफरेंट हैं। इनके ऊपर एक प्लास्टिक लेयर होती है जो कभी-कभी रिमूव भी हो जाती है, तो ये ज्वेलरी मेकिंग में नहीं यूज़ हो सकते। उसके बाद मूव करते हैं ड्राई ग्रास की तरफ। इसको हम कभी-कभी पैकेजिंग में यूज़ करते हैं और हम नेस्ट वगैरह क्रिएट करने के लिए भी इसका यूज़ कर सकते हैं। देन मेरे पास ये वूल है और ये कलरफुल वूल है, बहुत ही हेल्पफुल है टैसल्स के लिए, पॉम-पॉम्स के लिए। और friends this is the must have product, आपको ज़रूर लेना चाहिए। डिफरेंट कलर के वूल्स का यूज़ करके आप अपने आर्ट पीस में चार चांद लगा सकते हैं। फ्रेंड्स मैंने इनको लोकल मार्केट से ही बाय किया है और ज़रूरी नहीं है कि आप सारा सामान ऑनलाइन ही परचेज़ करें। आप ऑनलाइन और ऑफलाइन रेट को कंपेयर कर लें, आपको जहां चीप लगे आप वहीं से बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स एक बात और, मैंने जो भी रेट इसमें मेंशन किए हैं वो कभी-कभी फ्लक्चुएट होते रहते हैं। मैंने कई सामान बहुत पहले भी ख़रीदा था, कुछ सामान मैंने बाद में भी बाय किया, तो रेट में फ्लक्चुएशन हो सकता है, उसके लिए आप प्रिपेयर रहें। तो फ्रेंड्स इसके बाद हम देखते हैं ये पॉम पॉम, इनके भी पैकेट्स आते हैं, बट मैं पैकेट कभी नहीं बाय करती हूँ और इसको आप इजीली घर पे बना सकते हैं। अगर आप इस पे भी वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं इसके लिए वीडियो क्रिएट कर दूंगी। फ्रेंड्स आउटसाइड नॉइज़ को प्लीज़ अवॉइड करिएगा। फ्रेंड्स मैंने टेसल्स और पॉम पॉम का यूज़ अपने बहुत सारे वीडियोस में किया है, आप चाहें तो चैनल पर जाके वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। देन मूव करते हैं हम पेपर शीट्स की तरफ। फ्रेंड्स मैं पेपर क्राफ्ट बहुत ज़्यादा नहीं करती हूँ, इसलिए आ, कुछ पेपर ही लिमिटेड शीट्स ही मेरे पास हैं, तो मैं उन्हीं को आपको शो कर रही हूँ। ये ग्लिटर शीट है और ये फोम शीट है, इसमें पीछे पेपर एक लगा रहता है, उसको रिमूव करके आप कहीं भी स्टिक कर सकते हैं। तो ये मेरे पास फोर थी और एक यूज़ हो गई है। देन ये cheap rated gift wrapping paper है। देन हम मूव करते हैं गुड क्वालिटी पेपर शीट्स की तरफ और ये थिक होती हैं और इनके कलर्स भी ब्राइट होते हैं, शाइन होती है इनमें, तो ये अच्छे क्वालिटी के पेपर हैं। फ्रेंड्स इनको आप अपने artandcraft में यूज़ करते हैं तो ये ड्यूरेबल भी रहते हैं और इनमें शाइन भी रहती है। देन मूव करते हैं हम कलर्ड पेपर शीट्स की तरफ। ये एक बंच है जो मैंने वी बाज़ार से बाय किया था और इंडिपेंडेंस डे पे मैंने एक बैज से रिलेटेड वीडियो क्रिएट किया था। अगर आपने नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके छोटे-छोटे किड्स हैं तो आप इन पेपर्स को ज़रूर बाय करें। This is the best product for paper craft. Then move करते हैं हम अपने स्टोन्स की तरफ और ये स्टोन्स भी बहुत हेल्पफुल होते हैं। देन मेरे पास हैं ये गोल्डन स्टिकी लेटर्स और इनका यूज़ भी हम अपने artandcraft वर्क में करते हैं। फ्रेंड्स, इन सारे स्टोन्स और लेटर्स को रखने के लिए मैं प्लास्टिक पाउच का यूज़ करती हूँ। तो friends, it was all about my artandcraftmaterial. मैंने ये सारा जितना भी मटेरियल है वो थोड़ा-थोड़ा करके ही लिया है और ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही तरीके से जहाँ भी मुझे चीप लगा वहाँ से मैंने इसको बाय किया है। तो आप भी चाहें तो ऐसा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thanks for watching.